ऐसे लोगों को तो बम से उड़ा देना चाहिए दोस्तों या आदमी इस लड़की का पीछा करता है और इसकी कार को पंचर कर देता है और उस कार के पीछे छिप कर इस लड़की का आने का इंतजार करता है और ही देर बाद वह लड़की वहाँ आ जाती है फिर वह आदमी उस लड़की को चाकू दिखा कर उसका सोने का घड़ी और परस को छील लेता है तबी अचानक वहाँ उस आदमी का भाई आ रहा होता है और अचानक एक कार से उसका एक्सिडेंट हो जाता है वह आदमी दौड की अपने भाई के पास आता है और देखता है कि उसके भाई को काफी चोट लगी होती है फिर वह आदमी उस लड़की से मदद मांगने लगता है और उसे हस्पीटल ले जाने को कहता है इससे पहले अगर आप इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक करो और अधर कंटरी से हैं तो कमेंट करो फिर वह लड़की उस आदमी से कहती है कि मैं इसे हस्पीटल ले जाती लेकिन तुमने मेरे साथ बत्तमीजी की है और मेरे गारी भी पंचर की है और यह लड़की कहती है कि जिन्दगी में जो जैसा करता है उसके साथ वैसा ही होता है यह सुनकर वो आदमी बहुत सरमिंदा हो जाता है फिर यह लड़की उस लड़के को हस्पीटल भेजने के लिए एम्बूलेंस को कॉल करती है दोस्तों यह वीडियो से हमें यह सीखने को मिला कि जिन्दगी में जो जैसा करेगा उसके साथ वैसा ही होगा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरू करें